Hello guys welcome back to foodie vlog of Yasmi तो मैं आज बनाने वाली हूँ Butter chicken क्योंकि आज वीकेंड है तो कुछ क्रेज़ी सा कुछ अच्छा तो बनता ही है, ताकि हम अपने चीट डे पे कुछ अच्छा खा सकें। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी चिकन ले लिया है, जिसके अंदर मैंने हाफ़ पैकेट ऑफ़ कर्ड डाला है। हाफ़ पैकेट ऑफ़ कर्ड डालकर मैंने उसमें डाला है टर्मरिक पाउडर, आधा चम्मच नमक एज़ पर your test अदरक लहसुन दो चम्मच डाला है मैंने और मिर्ची डाला है मैंने दो चम्मच, गरम मसाला भी डाला है और अच्छे से मिक्स करके उसको साइड में रख दिया है। अब मैं यहाँ पे कढ़ाई ले ली हूँ। अब कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है तीन से चार चम्मच मोस्ट प्रोबेबली और मैंने बड़े से ऑनियन पाँच ले लिए हैं उसे। जैसे भी आपको समझ में आएगा इस वैसे कट कर लीजिए और अच्छे से उसे मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पे मेरे पास काजू तो नहीं थे तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है पिस्ता। जुगाड़ू तो कुछ ना कुछ तो बनता ही है ना। तो बाकी के हम सारे मसाले जो हमने ऐड किए थे चिकन में, वही हम इसमें भी ऐड कर देंगे। एक्सेप्ट गरम मसाला, वो बहुत कम ऐड करेंगे और टमाटर भी ऐड करेंगे इसमें। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद हरी मिर्ची जितना आपको बनती है मिर्ची उतना, और इसमें हम ऐड करेंगे लाल मिर्ची। मैंने इसमें दो कश्मीरी लाल मिर्ची और चार सूखी लाल मिर्ची ऐड करी है, इसीलिए ज़्यादा दिख रही है। बट ये पीस के पकने सब होने के बाद गाइस बहुत कम हो गया था, तो मेरे हिसाब से तो कम था। अगर आप लोग के हिसाब से आप जितना डालें उतना आप देख सकते हैं। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया, फ्राई कर लिया और फिर मैं इसको साइड में थोड़ी देर के लिए रख दूँगी ठंडा होने के लिए और उसके बाद में हम इसे ग्राइंड करके पेस्ट में बना लेंगे। उसके बाद में इसे छान के अच्छे से प्यूरी टाइप में बना के साइड में थोड़ी देर रख लेंगे। और अब हम बनाते हैं, अब हम फिर से कढ़ाई लेते हैं जिसके अंदर हम तेल डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे चिकन फ्राई होने के लिए। तो यस, चिकन मैंने यहाँ पे फ्राई करने के लिए कढ़ाई ले ली हूँ। इसमें ऑयल डालकर अब मैं इसमें अच्छे से चिकन डाल के मैरिनेट करे हुए वो चिकन को मैं फ्राई करूँगी गाइस। तो चिकन को मैंने बैचेस में फ्राई कर लिया क्योंकि कढ़ाई छोटी थी तो मुझे लगभग तीन से चार सेटिंग्स लगे उसको। हाफ कुक ही फ्राई करना है गाइस, ना कि कुछ ज़्यादा। इसीलिए मैंने ऑयल बस तीन से चार टेबल स्पून ही लिया है, जिसके अंदर मैंने chicken batches by batches fry करके हाफ कुक ही हाँ लेकर मैंने साइड में रख लिया है। गाइस मैं एक बात बताऊं सच में, जब Butter chicken मैं बना रही थी तब मुझे समझ में आया कि कितनी ज़्यादा मेहनत लगती होगी बाहर जो बावर्ची शेफ्स जो बनाते हैं, वाह वो लोग का थोड़ा आई I mean mean, थोड़े थोड़ी जगह पे टेस्ट अच्छा नहीं आता है, लेकिन जो वाकई में इतनी मेहनत लगती है ना गाइस, वो हैट्स ऑफ है। तो यहाँ पे मैंने चिकन फ्राई कर लिया है और मैं इसे side batches by batches side में रख रख रही हूँ।
साथ ही में मैंने जो ग्राइंड करके जो रखा था मिक्सचर उसको मैंने प्यूरी में कर लिया। साथ ही साथ में मैंने उसे भी बाजू में रख लिया ताकि मैं जैसे ये चिकन फ्राई हो जाए तो हम नेक्स्ट प्रोसेस वो बिगिन करेंगे, जो कि हमारे butter chicken का प्रोसेस होगा थर्ड फाइनल फ़ेज़। तो मैंने फिर से कढ़ाई ले ली है। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल और एक बिग क्यूब या चंक ऑफ बटर डालूँगी, ताकि जो butter chicken का बटर से ही मज़ा आता है ना गाइस, वो तो किसी से भी नहीं आता है सच ही। तो मैंने इसमें बटर डाल लिया है। अब इसमें मैं खड़े मसाले डालूँगी, जो कि होगा शाहजीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची, गरम गरम मसाले में और एक आएगा ब्लैक पेपर जो कि काली मिर्ची, और इसमें मैं तेज़ पत्ता भी डालूँगी गाइस, ताकि थोड़ा सा और फ्लेवर अच्छे से ऑयल में मिल जाए। जैसे मैं इसे फ्राई कर लूँ तो मैंने जो प्यूरी बना के रख लिया है वो मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छे से एक दो से तीन मिनट गाइस मैं अच्छे से इसे मिक्स कर लूँगी। तो ये तो अच्छे से मैं फ्राई कर रही हूँ। वैसे बहुत यमी था जब मैंने बनाया था, मैं फ़र्स्ट टाइम बनाया है इसे और हैट्स ऑफ <laughs> मैं अपने आप को ही हैट्स ऑफ बोल रही हूँ। <laughs> सच में बहुत अच्छा बना था गया, आप लोग भी ट्राई कीजिए। तो मैंने यहाँ पे प्यूरी डाल ली है, मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और जो चिकन का मसाला जो मिक्स लेफ्ट ओवर हो गया तो मैं उसको भी मैंने पानी डाल के डाल लिया। थोड़ी सी मैंने थिक क्रीम, फ्रेश क्रीम जो भी आप करें हैं वो अवेलेबल, वो आप डाल सकते हैं। जैसे वो अच्छे से मिक्स कुक हो जाए वो ग्रेवी, उसके बाद में आप चिकन पीसेस ऐड कर लीजिए और फिर सिम आंच पे उसे धीमे से उसे पकने दीजिए। जैसे उस आपको लगेगा कि this is ready, उसमें थोड़ा सा आप कोतमीर ऐड कीजिए, चाहे तो आप कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं सूखी वाली, लेकिन मुझे ख़ास उतनी पसंद नहीं है इसीलिए मैं ऐड नहीं करी हूँ। तो यहाँ पर मेरा butter chicken ऑलमोस्ट रेडी है। ये चलो ये तो रेडी हो गया। अब मैं इसे बाजू रखती हूँ। अब मेन प्रोसेस, butter chicken और बटर नान ना हो तो कोई फ़ायदा नहीं है बटर butter chicken खाने का। तो मैं घर में ही बना रही हूँ बटर नान। तो मैंने ऑलरेडी मैन सॉरी not marinate, मैंने ऑलरेडी गूंद के रख लिया था मैदे का आटा। मैं आपको दूसरे मेरे रेसिपी व्लॉग में बताऊंगी गाइस। तो यहाँ पे मैं बटर नान को मस्त इंडियन स्टाइल में, not Indian style, क्या बोलते हैं, घरेलू स्टाइल में बना रही हूँ, क्योंकि बाहर का जो होता है ना वो तो अलग होता है, लेकिन घर की बनी हुई रोटी जो भी होती है ना गाइस, वो बहुत मज़ेदार होती है सच में। आप लोग भी ट्राई कीजिए और आप लोग भी बनाइए। आप लोग को वैसे बटर नान के साथ, butter chicken के साथ सच में फुल्का पराठा जो भी है चले जाएगा, लेकिन बटर नान हो तो मज़ा तो और डबल ट्रिपल हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बटर नान रेडी कर लिया है और वोला मैंने अब इसे सर्व कर रही हूँ। देखिए guys, this is so lovely. चलो ठीक है, आप भी अब ट्राई कीजिए, बनाइए और खुशियाँ बांटिए। सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.